चीकोज रेस्पीज को सब्सक्राइब करें बेल आइकोन को टैप करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचें नमस्कार दोस्तो हरे कृष्णा मेरे इस चैनल पर आपका स्वागत है आज मैं गीता का आपको बार्मा ध्याय सुनाऊंगी जो की इस प्रकार से है अरजुन ने पूछा इस परकार जो भक्त सदैव योग युप्त होकर आपकी उपासना करते हैं और व्यक्ति परम ब्रम को भजते हैं इन दोनों में से कौन सा स्रेष्ठ योगी है श्री भगवान बोले जो मेरे विशे में मल लगाकर श्रद्धा पूर्वक मुझको भजते हैं वे उत्तम योग प्रंतु जो इंद्रियों को सयम करके सरवग्य समद्रिष्टी रखने वाले सब प्राणियों के हित में लगे हुए हैं अकथनिये अव्यक्त सरव्यापी अचिंतनिये निर्विकार अचल ध्रूव अक्षर का भजन करते हैं वे भी मुझे प्राप्त होते हैं अव्यक्त मे प्राणी अपने सब कर्मों को मेरे अर्पन करके मेरी शर्ण आकर अनन्य भक्ति से मेरा ध्यान करते और पूझते हैं उन शर्ण में आये हुए भक्तों को मैं थोड़े ही समय में मृत्य यूक्त संसार से उधार कर देता हूँ मुझी में मन रखो मुझी में ही बुद्धी रखो तब तुम मुझी में निवास करोगे इसमें कुछ संदेह नहीं है हे धननजय यदि इस परकार तुम मुझे में अपने चित को लगाने में समर्थ नह हो तो अभ्यास योग दवारा हमारे पाने के लिए बारंबार यतन करो यदि अभ्यास भी ने कर सको तो मेरे उदेश्य से वरतादी ही करो यदि मेरे लिए तुम करम करोगे तो तुमें मुक्ती प्राप्त होगी और यदि ऐसा भी ने कर सको तो मन को रोक अनन्य भाव से मेरी शेरन में आओ और फल की आशा छोड़ कर करम करो क्योंकि अभ्यास से ग्यान उत्तम है ग्यान से ध्यान श्रेष्ट है और ध्यान से कर्मों के फल का त्यागना श्रेष्ट है ध्यान से शांती प्राप्त होती है जो किसी से द्वेश नहीं करता सब का मित्र है दयादारी है ममता और अहंकार जिसमें नहीं है परना मन और बुद्धी लगाए हुए है ऐसा मेरा भग्त मुझको प्रिया है जिसमें ने लोगों का भय है ने लोगों से जो ड्रता है जो हर्ष इर्षया दुष्टों से भय और विशाद से रहित है वह मेरा प्रिया है जो कुछ मिले उसी में संतुष पवित्र पक्ष कर कर्म करने वाला ऐसा जो मेरा भग्त है बह मुझे प्रिया है जो लाब से प्रसंद नहों किसी से द्वेश ना करे इष्ट पदार्थ के निश्ट होने से दुखी न miał किसी वस्तु की इच्छा ना करे शुब तथा अशुब दोनों का त्यादी भग्त मेरा परंप्रिया है जिसको शत्र और मित्र मान और अपमान सर्दी और गर्मी सुख और दुख समान है और जो वासना से रहित है जो निंदा और स्तूति करे समान जानता है और मुझे मानकर इस अम्रित के समान का ल्यान कारक धरम का आच्चन मेरे उपदेशा नुसार करते हैं वे मुझको अत्यंत प्रिया है तो ये था बार्मा अध्याय आज के लिए इतना ही कल फिर मिलते हैं धन्यवाद हरे कृष्णा जै श्री राधे